प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज बात करने वाला हूं कि Biodiversity Degradation या जैव विविधता हास क्या है और ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो Biodiversity Degradation के लिए जिम्मेदार हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि biodiversity loss है क्या। एक्चुअली biodiversity loss वो है जब कभी भी जो भी स्पीसीज होते हैं या जीन्स होते हैं पेड़ पौधों या जीव जंतुओं के, उनकी संख्या में जब किसी भी स्थान पर कमी आने लग जाए तो वही biodiversity loss है। मतलब समय के साथ जीव जंतुओं व वनस्पतियों की प्रजातीय व अनुवांशिक विविधता में कमी, कमी आने लग जाना ही biodiversity loss है। और यह लॉस नेचुरली भी हो सकता है और आर्टिफिशियली भी हो सकता है। मतलब प्राकृतिक कारण भी इस हास के लिए या कम होती संख्या के लिए जिम्मेदार हो सकते हैं। उसके साथ साथ मानव जनित कार्य भी जिम्मेदार हो सकते हैं। जैसे कि अब आप इस इमेज में भी देख सकते हैं कि यहाँ पर एक एनिमल स्पीसीज है, उसके साथ साथ बहुत सारी प्लांट स्पीसीज हैं और आप देख सकते हैं एक तरफ प्लांट स्पीसीज पूरी तरीके से खत्म हो गई हैं, जंगल जो है पूरी तरीके से उजड़ गए हैं, दूसरी तरफ वहीं पीछे जंगल हरे भरे हैं। और जब ये आगे के जंगल उजड़ गए हैं तो यहाँ रहने वाले जीव जंतु या तो ये दूसरी जगह माइग्रेट कर जाएंगे या फिर धीरे धीरे इनका पतन हो जाएगा, खत्म हो जाएंगे। तो दोस्तों यही biodiversity loss है। और, अ, जो नेचुरल कॉजेज होते हैं बायोडाइवर्सिटी के, प्राकृतिक जो कारण होते हैं biodiversity loss के, उनको तो नेचर किसी तरीके से मेंटेन कर लेती है। नेचर का अपना एक homeostatic mechanism है जिससे ये हर चीज में बैलेंस स्थापित कर लेती है। लेकिन जो ह्यूमन जनरेटेड रीजन होते हैं, आदमी के द्वारा जब कभी biodiversity loss होता है, आदमी के द्वारा मतलब आदमी के कार्यों द्वारा, तो वो beyond the capacity of nature होता है और उसको मेंटेन नेचर इतनी आसानी से नहीं कर पाती है, उसको स्वतः मेंटेन नहीं कर पाती है और वो बहुत लार्ज लेवल पर ह्यूमन बीइंग को भी इम्पैक्ट करता है, उसके साथ साथ वो इम्पैक्ट करता है जंगलों को और जानवरों को। तो धीरे धीरे जंगल जानवर वो खत्म होने लगते हैं। ह्यूमन पे जो इम्पैक्ट होता है वो कहीं ना कहीं बहुत लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट होता है और उसके लिए ह्यूमन बीइंग एक रेशनल बीइंग है, वो तैयार भी रहता है कहीं ना कहीं, लेकिन फिर भी अगर environment को लॉस होगा या biodiversity को लॉस होगा तो कहीं ना कहीं आगे जा करके बहुत सारी दिक्कतें सामना करना पड़ेगा उसको। इसीलिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट नाम का एक कॉन्सेप्ट आया कि भाई आप अपना विकास करिए, बट अपने विकास की दर को इस तरीके से न तेज कर दीजिए कि आगे आने वाले जो पीढ़ियाँ हैं उनके लिए संसाधन ना रह जाएं या संसाधनों की बहुत कमी हो जाए या उनके लिए जिंदगी जीना बहुत दूभर हो जाए। तो मित्रों, अभी मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा Biodiversity Degradation क्या है। किसी भी तरीके से प्राकृतिक जो पर्यावरण है उसके जीव जंतुओं की संख्या में कमी आना ही एक्चुअली Biodiversity Degradation है। अब आइए देखते हैं कि इनके लिए कौन से कारण जिम्मेदार हो सकते हैं। प्यारे दोस्तों, ये हैं जैव विविधता हास के कारण। तो कौन-कौन से कारण हो सकते हैं? यहाँ पर प्राकृतिक और मानव जनित दोनों कारण एक साथ दिए हुए हैं। अब आप इनको कैटेगराइज कर लीजिएगा कि कौन से प्राकृतिक हैं और कौन से मानव जनित कारक हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप देखेंगे तो पाएंगे कि natural habitat destruction by human activities, मतलब कि ये मानव जनित कारण है। जब आदमी के क्रियाकलापों के द्वारा कभी भी प्राकृतिक परिवेश का डिस्ट्रक्शन होता है, जहां पर जानवर वगैरह रहते हैं, तो इससे जो फ्लोरल Biodiversity है, मतलब पौधे वगैरह जो हैं उनको भी नुकसान होता है, प्लस फाउनल Biodiversity, जीव जंतुओं की मात्रा में भी भारी कमी आती है। अब जैसे आप इस इमेज को देखिए, यहाँ पर हरे भरे जंगल थे पहले, लेकिन पेपर इंडस्ट्री में बहुत ही ज्यादा यूज होता है किसका? पेड़ों का, पेड़ों की छालों वगैरह का, है ना, पल्प इंडस्ट्री में यूज होता है। और इस तरीके से आप देखेंगे कि उनके लिए यहाँ पर पेड़ों को काट दिया गया है। तो बहुत ही ज्यादा ह्यूमन एक्टिविटीज के कारण से यहाँ पर पूरी तरीके से नेचुरल हैबिटाट जो है वो खत्म हो चुका है। जानवरों का प्राकृतिक परिवेश खत्म हुआ, प्लस पेड़ भी खत्म हुए। तो ऐसे बहुत सारी एक्टिविटीज हो सकती हैं ह्यूमन एक्टिविटीज के द्वारा। जब भी नेचुरल हैबिटाट डिस्ट्रक्ट किया जाता है तो उससे जैव विविधता का नुकसान होता है। फिर दूसरा पॉइंट है incoming of alien species in any ecosystem like lantana and hyacinth. भाई आपने कभी देखा होगा कि जैसे कोई एक तालाब है और कहीं से एक तालाब में पानी बह करके आता है और अपने साथ कुछ पेड़ पौधों को लेकर के आ जाए, जैसे कि जलकुंभी होती है, ह्यासिंथ को जलकुंभी बोलते हैं, ये आ जाती है तो धीरे धीरे ये बढ़ते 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 पूरे तालाब में फैल जाती है और इसके इकोसिस्टम को डिस्ट्रक्ट कर देती है। ऊपर एक लेयर बना करके नीचे की स्पीसीज को क्या करती है, ये खत्म करने लगती है। तो बहुत सारे प्लांट भी इसमें से खत्म हो जाते हैं। प्लस ऊपर जब ये लेयर बना लेती है, सनलाइट अंदर पानी में नहीं पहुंचती है, तो उससे बहुत सारे जीव जंतु भी मरते हैं सनलाइट की कमी के कारण से। तो लैंतना इसी तरीके से एक पौधा है, जब ये कहीं पहुँच जाता है तो बहुत तेजी से अपनी जड़ें फैला लेता है वहाँ पर पूरा। तो जब कहीं भी इस तरीके से एलियन स्पीसीज, बाहर की कोई स्पीसीज किसी भी इकोसिस्टम में आ जाए, चाहे वो लैंड इकोसिस्टम हो या वाटर इकोसिस्टम हो, तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है उस इकोसिस्टम को जिसमें ये आई हुई है। फिर मित्रों अगला जो पॉइंट है वो है इंटेंसिव फार्मिंग। इंटेंसिव फार्मिंग भी बहुत नुकसान करती है। अगर किसी भी जगह पर बहुत ज़्यादा गहन कृषि होती है तो केमिकल फर्टिलाइजर्स वगैरह का बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है और केमिकल फर्टिलाइजर्स वगैरह जो होते हैं वो मिट्टी में रहने वाले गुड बैक्टीरिया को भी मार देते हैं। धीरे धीरे सारे बैक्टीरिया वगैरह ख़त्म हो जाते हैं, जीवाणु ख़त्म हो जाते हैं और मिट्टी क्या हो जाती है, अनप्रोडक्टिव हो जाती है। तो सारे कीड़े मकोड़े और ये सब जो भी होते हैं ये सब भी धीरे धीरे मर जाते हैं, इससे भी लॉस होता है मित्रों। फिर अगला पॉइंट है अर्बनाइजेशन एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन, शहरीकरण और औद्योगिकीकरण। आपको पता ही है ये कैसे नुकसान करता है। शहर बनेंगे तो इन्वायरमेंटल पोल्यूशन होगा, पेड़ कटेंगे, रोड्स बनेंगे, मतलब कंस्ट्रक्शन ढेर सारा होगा और इसी तरीके से उद्योग बने, धंधे स्थापित होंगे कहीं पर तो भी कंस्ट्रक्शन ढेर सारा होगा और कंस्ट्रक्शन को करने के लिए कहीं ना कहीं पेड़ों वगैरह को काटना पड़ता है, तो इससे भी biodiversity लॉस होता है। Population growth and pressure on resources, कहीं ना कहीं ये सारी चीजें भी अर्बनाइजेशन इंडस्ट्रियलाइजेशन को प्रमोट करती हैं। तो दोस्तों जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ती है, जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए संसाधनों की आवश्यकता होती है। संसाधन तो ऐसे ड्रास्टिकली बढ़ते नहीं हैं, तो संसाधनों पर दबाव आता है और नए संसाधनों की तलाश होती है और उन नए संसाधनों की तलाश में पेड़ पौधों को काटा जाता है, जमीन खाली की जाती है, उद्योग धंधे लगाए जाते हैं। तो इस तरह से पॉपुलेशन ग्रोथ भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है किसके लिए, biodiversity लॉस के लिए। Use of insecticide and pesticide, मैंने आपको पहले ही बता दिया, जो कीटनाशक हैं, खरपतवार नाशक हैं, ये ज़्यादातर एग्रीकल्चर में यूज किए जाते हैं, फार्मिंग में यूज किए जाते हैं। तो इनको डालने से अपने आप बहुत सारी जगह पर जो भी छोटे-छोटे जीव जंतु होते हैं वो इन उनके अंदर ये जाता है और वो अपने आप खत्म हो जाते हैं। तो दोस्तों इससे भी biodiversity लॉस होता है। उसके साथ साथ एसिड रेन, अम्लीय वर्षा जो होती है वो भी biodiversity लॉस के लिए जिम्मेदार है। जब कभी भी एटमॉस्फेयर में अम्ल टाइप का बनता है और बारिश के साथ में आता है वो नीचे ज़मीन पर, तो नीचे की ज़मीन जो होती है वो भी एसिडिक, हाईली एसिडिक हो जाती है और इससे भी जीव जंतु मरते हैं। इसके बारे में हम किसी और वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। अभी आप समझ लीजिए कि जब एसिडिक नेचर का होकर के पानी नीचे गिरता है तो वो जीव जंतुओं को बहुत सारे मार देता है और यही biodiversity loss है। फिर ओजोन डिप्लीशन, ओजोन लेयर जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में है, अगर उसका क्षरण होता है तो भी डायरेक्टली अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस अर्थ पे पहुंचते हैं और बहुत सारे एनिमल्स को वो नुकसान पहुंचाते हैं और जिससे biodiversity loss हो सकता है। फिर wrong methods of agriculture and deforestation, यहाँ तो ये इमेज सीधा सीधा डिफॉरेस्टेशन ही आपको दिखा रही है कि जब जंगल काट दिए जाते हैं किसी भी कारण से तो वनों के कटने से biodiversity loss होता है। कई बार बहुत सारे ओल्ड मेथड्स हैं एग्रीकल्चर के जो कि प्रैक्टिस किए जाते हैं जंगलों में, खासकर ट्राइबल ट्रैक्ट्स में, और जब वो ओल्ड मेथड्स प्रैक्टिस किए जाते हैं तो वो रॉन्ग मेथड्स होते हैं, मतलब कुछ कुछ मेथड्स वो गलत तरीके से किए जाते हैं। तो जब गलत तरीके से कृषि की जाती है तो इससे भी जैव विविधता का लॉस होता है। जैसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन के बारे में आपने सुना होगा, शिफ्टिंग कल्टीवेशन या स्थानांतरित कृषि पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, आप उसको देख लीजिएगा। फिर हंटिंग, हंटिंग शिकार से भी biodiversity loss होता है। उसके बाद global warming and climate change. जी हाँ मित्रों, आजकल समुद्री जैव विविधता के हास के लिए जैसे कोरल रीफ्स वगैरह की संख्या में कमी के लिए ग्लोबल वार्मिंग बहुत बड़ा फैक्टर बनता जा रहा है। तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्लाइमेट चेंज आ रहा है, जलवायु परिवर्तन आ रहा है। तो जो ये वैश्विक तापन और जलवायु परिवर्तन है, कहीं ना कहीं ये भी जैव विविधता हास के लिए बहुत ज़्यादा जिम्मेदार है। आज के वीडियो में इतना ही डिस्कस करते हैं मित्रों, इन सारी चीज़ों को और डिटेल में डिस्कस करेंगे अलग-अलग वीडियोस में। हाँ, लेकिन मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you very much guys for being with me.